ताड़ा सब्दा सवागत है तुसी देख रहो एबीसी पंजाब अज एक होर स्यासी किस्सा लेके हाजरां अमीद कर दें कि जिड़ा काल सी किस्सा दकायाँ सी जते दा गुर्चन सिंग टोड़ा और संत जन्राइल सिंग पिंडरा वारे वचकार जो वारतफ लाप होई सी उतानों पसांद आई होगी तो अपील कर दें हैं कि हर रोज स्यासी किस्सा लेके हाजर रहां गे लेकर साड़ा ता तक तुसी पेज लाइक भी करो सब्सक्राइब भी करो ते शेर भी करो आज जिड़ा से स्यासी किस्सा लेके हाजर रहां ओवी एक नवा नवेकला तानों लगे गा कामरेड हर किशन सेंग सरजीत बारे कौन नहीं जान दा जिलंदर दे पेंड बड़ा तो लाइके दुनिआदे हर कोंने विच उनना दा दा नाम गूजया उनननु पारती स्यास दा चैंपिmesan भी क्या जान दा रहा रुस्त में हिंद भी क्या जान दा तो क्योंकि उन्हादी सोच हर दुनिया दे कोने विच पहुंचिया गिया है। अपील भी की थी सी पिंडो पिंड़ जाके होका भी दिता सी। जद अंग्रेज हकूमत पता लगदा के एक कामरीड हारकसिंग सरजीद जड़े उस समय नौमी जमादे वद्यार थी ओधी वड़ी पूमी का शमूलियत रहिया। फिरो मैनेजमेंट नू कह दे कि इस बच्चे दानाम कट दिता जावे। मैनेजमेंट डार जान दिया कि किते उनना दी जड़ी सरकारी एड सहता बांदना हो जावे। ओ हेड़ मास्टर नौ हुकम चार देने। हुकम उस समय जड़े मुख द्यापकसा नौ मान लें देने। पर नाल दी नाल उस शर्त नौ मनन तो निक सरकार कर देने। जड़ी शर्त अंगेज हगूमत ने क्या सी के ओदे साटी विड़त ए लिख दिता जावे। बैड करेक्टर लिख दिता जावे। ताँ जोए अपनी अगली पड़ाई किसे भी शैर देविच, किसे भी स्टेट देविच जारी ना रख सकन। समा बीदा गया, दो यार आठ देविच कामरेड सरजी सिंग होड़ी मौत हो जाँ दिया। और मौत तो बारा साल बाद जदे कैपटन अमरेंदर सिंग दे सरकार बांद दिया। ते सीपेम पंजाब लों अपील किती जाँ दिया गया कि ओ स्कूल जेस स्कूल दे विच्च सानु सनाया, ऐसा में जेडे सीपेम दे सूबा सकत्तर कामरेड सिक्विंदर सिंग सिख होड़ाने। भी गदरी बाब्याने देश पगता ने कावड अरकेशन सिंग स्वर्जीत उनानू इस निया लाया भी जल्सा करना तुस इकड़े आलफड के मतलोदा होका देना है। इनाने कड़े आलखड का के कैड़ेता भी जल्सा होना पेंड देंदर। वो जल्सा हो गया परमा जल्सा हो गया। बाबा पाक सिंग कनेडियन ते बाबा कर्म सिंग चीमा इना देना आते हां दफ्तरा स्टेट दा हैड़कॉर्टर। अगले दन की होया जल्से तो बाद अंग्रियेज पुड्स ने मतलब रेड करनी सी भी की ने जल्सा कराया। मेंजमेंट सी जेडी पेढ़न दी हो उस खाल सा स्कूल दी ओ डरगी मेंजमेंट मतलब ही विसाटी एड बंदो जनिया स्कूल नूँ जड़ा 95% ग्रांट मिल दीया। उन्हाने अंग्रेज जान दे दुआ थले मेंजमेंट ने हेड मास्टर नूँ केया थे जड़ा मुखी सी स्कूल दा भी इस बच्चे दा नौ कट दे। उन्हानने पुछा भी किस बच्चे ने मतलब कड़े आलखड काया की ने औरगेनाइज कराया। नानने क्यान हेरकेशनंसिंग उन्हानने कराया हा। तो उन्हाननने क्या भी इस दा ना कट दे। ना मेंजमेंट ने अवी प्रेशरे माउन्हान कीताया। बिद उस्टे लख दो भी किते दाखला ना हो सके बैड क्रेक्टर मतलब लिख दिओ. उदेचे उस स्कूल मुखी ने क्या भी ठीक है मैं मेंजमेंट दा जो होकमाओनों प्रवान करना ना इनना ता मतलब बच्चे दा मैं काट दनना पर जिड़ी कहले तुसी दुजी शर्त लोने या भी इनना दे सार्टिफिकेट दे मैं बैड करेक्टर लहना किते दाखलाओ यह निमें करना है कि उन्ना दा मतलेक समझलों भी स्कूल मुखी दा भी दिलेरी पर आकादमी सी गा नोक्री संबने सी कि उस्तों बाद फिर गदरी बाब्या ने इनना नूं खाल्सा स्कूल जिलंदर चे दाखल करा दता मतलब पंड वास्ते उस मेले नौमी देब द्यारत सब्सक्राइब कावड जी जो फेर उत्थे पढ़ दें हो हैं कंटक्ट तब पार्टी नाल सी गे को कि नदे पिता जी भी फ्रीडम फाइटर सी उदे अगला जिड़ा फिर मतला हुंदा मतला कैंड पावेया भी आज जो स्कूल जिड़ा है हुँ कावड हरकेसन संग सरजीत जादगारी सीनियर समार्ट स्कूल बंडाला नौ हो गया दा असी पार्टी वल्लों सुबा कमेटी वल्लों फैसला करके पंजाब सरकार नूं कोस बिले दे मुख मंतरी नूं कैप्टन मरिंदर संग नूं चिठी लगी बेदा करके कावड स सरजीत उनी एक फ्रीडम फाइटर ने तो उनना दा जड़ा स्कूल दा नाया उनना दे नाते होना चाहिए दा है तो उनना ने मतलों परवान करके नोटिफिएशन कर दता है कि मतले आये समझो भी एतीकती दी कटना है वो जिलन दर मतले अब साल डेड़ साल फिर नौमी और दसमी दा नौमी दा अमत्यान पास कर लिया दसमी दा अमत्यान दित्ता पर प्रैक्टिकल रह गया इस करके रुजाल्ट भी पास नहीं हो सके हाँ कामरेड सवर्जी सिंग ह उन्हानु सिर्फ समर्पत उन्हादे पेंड़ दा इड़ा स्कूल है सरकारी सीने केंड़े स्कूल जड़ा समर्पत ही नहीं कीता गया बलके एक होर मांग सी जड़ी कैप्टन अमरेंदर सिंगोना ने मजूर कीती सी के उन्हानु समर्पत जित्ते स्कूल दा नाम रख्या गया जिदा रोड जान्दा पेंड़नू बडाले पेंड़नू रोड जान्दा गा ओपेंडदा रोड भी उनना दे नाबते ही कोशत कीता जावे स्वर्जीत मार्ग रख्या जावे पच्ची किलो मीटर दा रोड सी और कैप्टन मरिंदर सिंग मंजूर कर देने उस्तो बाद जिदो सुबे दे मुख मंतरी चर्ण सीग चन्नी बांदेने चवी दिसंबर वी सो एकी नू ओ पेंड़ जिदो ना दी बरसी उदिया होते जाएके उदुगाटन करके आंदेने और एवी एलान कर देने चन्जी सिंग चन्नी के जद सरकार दोबारा बनेगी तो उनना दे नाब तेकर नर्सिंग कॉल जवी खोल लिया जोगा वक्री ग कि अधर दे ओ एम एले वी रहे दो बार बदान्सवादे रासवादे मेंबर भी रहे उनना दे ना ते रोड जड़ा बनोना चाहिदा जंड्याले तो लेके बड़े पेंड तक उस बले बड़े बड़ा पेंड कांसिचुंसिंदी सी बड़ा अनसवादी रोड भी है ओ कामरेट सर्जीत सिंग सर्जीत रोड़ा तो बोड मतलब आयनी भी छोटा बोड़नी अब मतलब सार पार मतलब सटक दे बड़े जद्धा मतलब बोड़ने उस तरह दे बोड़ना ने कामरेट सर्जीत सिंग नेशनल जर्नल सेक्टर वी रहे पोडर बीरो मेंबर वी रहे और पंजाब्च वदैक वी रहे रासबा मेंबर वी रहे और उस समय जेड़ा पेंड़ बड़ा जिन्वाज केंदे उस समय वदांसा बाहल का बड़ा सी और उत्हों वो एमले भी बने और एवी कामरेट सुक्मिंदर सिंग सेखोना दस्स है कि जड़ी पहली गैर कांगरसी सरकार जस्टस गुर्णाब सिंग अगदी अगवाई एचए सिसकुमि perfect उस सरकार जिड़ा सारा ताना बाणां जिड़ा ओने आ जिड़ा व्योंत बनाई गी कामरेट सर्जीत होना नहीं बनाएए पहली जिड़ी 11 इंगरसरिकार पंजाब ऑनी पहली दफ़ा जिड़ाप पिंड़ा दविच शास्ते राषन डीपु कहुले सी कामरेड सुर्जी सिंग होना दे ही देन सी ते पहली जेड़ी गैर कॉंगरेश से सरकार सी ओदेची ही जेड़े साथपल आंग साप जड़े अबर सर्तों वदायक सन ओफूड स्प्लाई मंत्री सन ताहीं पिंडो पेंड पंजाब देचे राश्न दियां दिकाना कुलिया सन कांवड सरजीत उनें उननी सो स्ताड चहो से कंसी चुन सी तो एम अले वी चुने गए तो वह एक होर मतले देना नाल जोडमींगा लाभी ओपहली गैर कॉंग्रसी सरकार दे कांवड सरजीत उनी जास्ट घरणाम सिंह दिया गवाय चो सरकार बनी सी उननी सो स्ताट वीच ते कावड सर्जीत उना नो सारयानों कठे-कठे कठे करके, वो दो था हाब लाब नी सी बनेया है, डिफेक्शन एक्ट भी नहीं सी गा, वो खरीदोफ परोख कांगरस मतलग करी लें दी सी, मतलग जेदा वियोक्यों का मेन रूलंग पार्ची सी हो, ते कावड सर्जीत उना जिनने मतला में लेजी चारे अना गठवंदन जा करके उस सरकार दा गठन कीता है तो सरकार दे कंविनर कांड घरकेसन संग सरजीत संग जेड़ा मेरा खाल बहुत है लोकानूं तो होनदी पीडी नूता है मेरा खाल बिलकुल लिनी ग्यान नी होएगा एक बहुत बड़ा मतल किता है कि गहर कॉंग्रेसी सरकार दा गठन करौन बेचे और सरकार दे बारो रहके असी मतला अपना उनूं चलाउन दा कम किता है कांड सरजीत उनन और उसे बेचे CPI दे बड़े लिडर कांड सातपाल डांग सेबल सप्लाइड डपार्टमेंट दे बजीर भी बने तो सां दे अंदर जिड़ा एक बदल दे ता उरते सरकार जिड़ा पिंड़ा चे सास्ते रासन दे दकाना खोली आंगियां लोका नूं सास्ती मतला 14-15 चीज़ां दी सप्लाई होई ओ भी कार्ड कामरेड हर किशन से सरजीत उना दियो इसी ये भी दबाप आया गया सी कि उना दे साटी वीड़ दे लिखा जावे कि बैड करेक्टर ने ता जो अगए तो उना नो किसे भी स्कूल चे दाखला ना बिल सके फर उदों गदरी बाप्या ने बाच उना नो खालसा स्कूल जलंदर विखे दाखला करवा देता अगा लेक करके दे बाप सारे इंगा किताभा में आगा बाप सारे लेक लखे गई कि वो पारती सियासत दे ऋर ऊ मिह फिन्दः और उना बारे कौन ने जानदा आगा कि बडाला पंड़तों लेके के मैं दुनिया दे औना हर सफर दे वीच हर कोने दे वीच अपना चंडा बलंद कीता उन्हादी सोच उन्हों लेकि लोग वड़े वड़े जड़े मोलक ने ओगवाईयां भी पार देने चाहि क्यूबा वर गे देशी क्यों ना होन अमीद करते हैं कि ए प्रोग्राम तानों जुरूर पसंद आया होगा जड़े असी आज तानों सियासी किस्सा सुनवाया पलके इसे समय एक होर नवा सियासी किस्सा लेके हाजर होगी के ओ केड़ा पंजाबी नौजवान सी जीदी उमबर मैं जो समय सोड़ा सार सी ते अंग्रेज हकूमत दा सरकारी दफ्टर जो चंड़ा उतार दिता सी ओ थे अंग्रेज पूर से फिर उन्हा ते गोड़िया वरा तो फिर जाजिन ने जो नाम पुछिया उन्हा क्या कि मेरा नाम लंडन तोड सिंगा लंडन तोड सिंग दी कहानी पालके जुरूर विक्णा ना पुलना इसे समय ता तक सानुदियो आ गया इसे तरह देदरो ABC पंजाब हाँ साड़ा पेज जुरूर लाइक इते शेयर भी करो क्योंकि हर रोद सियासी किसे विच नमा पहलो लेके हादर हुआएं बहुत बहुत शुक्रिया